So hey guys, welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो बिल्कुल इस हफ्ते का हॉट ट्रेंडिंग टॉपिक है। जी हाँ, we are talking about release of Saaho movie. अपने प्रभास की the real Baahubali of industry, उसकी मूवी आ रही है इस तीस अगस्त को। एंड लिटरली ये बहुत बड़ा फेस्टिवल सीजन है क्योंकि साउथ में तो चार चार दिन की प्री बुकिंग चल रही है और बहुत ज़बरदस्त क्रेज़ हो रखा है वहाँ पे, और किसी हाउस में कोई जगह नहीं है पैर रखने की भी, तो टिकट तो भूल ही जाओ। एंड हिंदी सिनेमा की बात करें तो यहाँ भी काफ़ी अच्छा खासा रिस्पॉन्स है, ऑल्दो प्री बुकिंग अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन साउथ में काफ़ी जल्दी प्री बुकिंग शुरू हो जाती है क्योंकि उनको पता होता है कि रिस्पॉन्स कैसा आने वाला है। हमारे यहाँ थोड़ा लेट शुरू होता है। बात करते हैं इसके गानों की, तो गाने बहुत औसम थे। जैसे कि हमने इसके पिछले तीन गाने सुने हैं, बैड बॉय और इन्नी सोनी तू और साइको सैया, और तीनों ही गाने बहुत ज़बरदस्त है। इनफैक्ट साइको सैया तो ऑलमोस्ट हंड्रेड मिलियन के आसपास आने वाला है। और जो इससे पहले वाला गाना था इन्नी सोनी, जिसको गुरु रंधावा ने गाया था, जो कि एक बहुत बड़े सुपर सिंगर हैं, उनका गाना था, तो लिटरली वो अच्छा तो होना ही था। एंड गाइस बात करें केमिस्ट्री की, जो साहो में भी दिख रही है और इन सभी गानों में दिखती है, क्योंकि इन्नी सोनी एक रोमांटिक ट्रैक था और उसमें काफ़ी अच्छी केमिस्ट्री प्रभास और shraddha की देखने को मिली थी। तो उम्मीद करते हैं जो नया वाला गाना है ये भी एक रोमांटिक ट्रैक निकाला है इन्होंने, इसमें भी काफ़ी अच्छी केमिस्ट्री उनकी देखने को मिलेगी। और लोकेशंस की बात तो खैर क्या ही करें, क्योंकि उन्होंने इतना खर्चा किया, साढ़े तीन सौ करोड़ की पिक्चर है guys, it's a big budget movie, तो उसमें लोकेशंस और सारे वी एफ एक्स का बहुत अच्छे से ख्याल रखा गया है। और जिस गाने की आज हम बात कर रहे हैं वो गाना है baby won't you tell me. इस गाने की जो थोड़ी थोड़ी झलक है वो हमें ट्रेलर में भी देखने को मिली थी। उनका जो पिंक वाली जो लेक थी वो वाला जो सीन था वो इसी गाने से लेके आए हैं वो लोग, और ये गाना काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा लोकेशंस के मामले में तो डेफिनेटली। और देखते हैं इसमें केमिस्ट्री कैसी रहती है। तो गाने पे करते हैं रिव्यू और देखते हैं कैसा है ये गाना एक छोटे से इंट्रो के बाद।
और सुनना है तो सब्सक्राइब करो।
सो गाइस, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि इस मूवी को किया गया है तीन अलग तरह से रिलीज, अलग अलग लैंग्वेजेस में, हिंदी, मलयालम एंड तेलुगु। तो तीनों लैंग्वेजेस में इसके गानों को भी रिलीज़ किया गया है ताकि जो उनके अपने फॉलोअर्स हैं वो इस गाने को अपनी तरह से एंजॉय कर सके। तो आज हम करने वाले हैं हिंदी वाले सॉन्ग का रिव्यू, जिसको शंकर एहसान लॉय ने गाया है। एंड डेफिनेटली अगर उनकी आवाज़ है तो आप समझ सकते हैं गाना कितना औसम होगा। और देखते हैं इसमें केमिस्ट्री कैसे रहती है दोनों कपल्स की। तो देर नहीं करते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो let's start. Thirtieth अगस्त पहले बता दिया गाइस।
सपनों की राहों में यूं हाथों से उलझे हैं हम, अब यूं ही उलझे रहे, सुलझाए सुलझे ना हम।
लोकेशंस तो गजब हैं,
तू मुझको क्यों आ मिली, मैं तुझको क्यों आ मिला, क्या मिलना मेरा तेरा है सदियों का सिलसिला।
वाओ।
Baby, won't you tell me, you tell me, you tell me, Baby, won't you tell me so?
Baby, won't you tell me, oh tell me, oh tell me.
क्या सेट है यार, ऑसम सेट भाई, बंदा गजब लग रहा है यार प्रभास, ऑसम।
तेरे दिल में धड़कन मेरी, मेरे सीने में दिल तेरा, तेरा सब कुछ अब से हूँ मैं और तू है हासिल मेरा।
तेरी छोटी सी बात मैं, मेरे सारे अल्फाज तू, तेरे लब की मैं गुफ्तगू, हर राज तू।
ये वाली पिंक लेक क्या मस्त लग रही है यार।
Baby, won't you tell me, oh tell me, oh tell me. Baby, won't you tell me so?
Baby, won't you tell me, oh tell me, oh tell me. Baby, won't you tell me so?
Saaho. तो इस गाने को किया गया है बहुत अच्छी जगह पे शूट, और लिटरली ऐसा लग रहा है देख के तो यार ये मज़ा आ गया देख के, गाना बहुत सही लग रहा है यार, क्या गाना बनाया हुआ है, एकदम सही सही लोकेशंस है। मतलब गाना बहुत छोटा है, एक मिनट अड़तालीस सेकंड का है और शायद ये पूरा गाना नहीं होगा, इन्होंने बस एक काइंड ऑफ टीजर दिखाया गया है कि हाँ ये वाला गाना भी है इस मूवी के अंदर। इस गाने में जो देखने लायक चीज़ थी वो थी गाने की लोकेशंस, इनकी केमिस्ट्री और जो प्रभास की लुक है, माइंड ब्लोइंग लुक, मतलब इतनी गजब की लुक लग रही है भाई, बंदा बहुत स्मार्ट लग रहा है। बाहुबली के बाद से तो काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्म किया है इन्होंने अपने आप को, एक हार्डकोर बंदे से लेकिन एक चॉकलेट बॉय तक की जो सफ़र है वो देखने को मिलेगा इस साहो के अंदर। और ये बहुत ज़्यादा बिग बजट मूवीज़ बनाने के शौकीन हैं, और वो क्यों है वो इससे पता चलता है क्योंकि उनका जो हार्डवर्क है और उनका जो अलग लेवल का एंथुजियाज्म है वो सब कुछ अपनी मूवीज़ में दिखा देते हैं। ट्रेलर में दिख गया है तो गाइज ये ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर मूवी है, हम यही कह सकते हैं कि ये बहुत ज़बरदस्त तरीके से आ, और कहा जाए तो शायद बाहुबली को भी ये किसी हद तक टक्कर दे देगी, क्योंकि हमारे इंडिया में तो ये one of the best action movie होने वाली है जो कि तीस तारीख को रिलीज़ होगी। तो गाइज मिस मत करना इस मूवी को। एंड आपको कैसा लगा ये प्रभास और shraddha की जोड़ी इस गाने में, और गाना कैसा लगा आपको? जैसे कि छोटा सा गाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं था। अगर गाना अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना। अगर आप भी प्रभास के फैन हो तो प्लीज़ कमेंट करके नीचे ज़रूर बताना मुझे क्या अच्छा लगा इस वीडियो में और कितना ये कमा सकती है वीडियो। मेरे हिसाब से एक हज़ार करोड़ तो मोटा मोटा हिसाब लगाया, तो बिड लगाते हैं इस कमेंट सेक्शन में। तो अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अगर आप भी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना, क्योंकि आगे भी मिलते रहेंगे ऐसे धमाकेदार वीडियोस। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।